कृपया आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार। बहुत खुशी होती है जब हम किसी विषय पर कोई चर्चा करें और सैकड़ों लोग उससे जुड़ जाएं और बड़े स्तर के ऊपर अपनी क्वेरीज, अपनी शंकाएं हमें भेजें और उन शंकाओं का जब समाधान करें तब उनके सही उत्तर भी हमारे पास आए। पिछले दो दिन से सिर्फ हम शंकाओं के समाधान के लिए ही कार्यक्रम कर रहे हैं। जैसे आज आठ सात कोई दस एक लोग हैं लगभग जिन्होंने पूछा है कि मौली क्यों बांधते हैं। मौली जिसे हम कलावा बोलते हैं हाथ पर, जैसे मैंने ये बांधा है हाथ पूजा के समय या इस समय, ये क्यों बांधते हैं। पहले मौली का अर्थ समझो, इसे बोलते हैं रक्षा सूत्र। रक्षा सूत्र का मतलब मौली बांधने से त्रिदेवों और तीनों महादेवियों की कृपा प्राप्त होती है। पहली महालक्ष्मी, कृपा से धन लक्ष्मी आती है, धन संपत्ति आती है। महासरस्वती, जिससे बुद्धि विद्या चातुर्य का विकास होता है, हाजिर जवाबी आती है। तीसरी है महाकाली, इसकी कृपा से बल और शक्ति का विकास होता है। ऐसी है मौली बांधने की कारण, क्या फायदा होता है। दूसरा, मैं एक छोटा सा जो मेरा व्यक्तिगत इसका कारण है, मैं ये समझता हूं कि जब मौली बांधते हैं, ठीक, और हम कर्म कांड करते हैं, मौली हमेशा कलाई पर बांधी जाती है और सारा शरीर बाजू गर्मी है, हवन हो रहा, पसीने से लथपथ होते हैं। कई बार गर्मियों में पूजा करते हुए सारा पसीना ऊपर से नीचे आता है। अगर मौली हाथ में बंधी हुई है, कच्चा सूत है, वो आते हुए पसीने को रोक लेगा और पूजा के कार्यों में उसको गिरने नहीं देगा। किसी हम जैसे किसी देवी का श्रृंगार करा रहे हैं, भगवान का स्नान करा रहे हैं, तो हमारा पसीना उस पे न गिरे, इसलिए मौली एक बंधन है जो उसको रोक लेती। इसको चंद्रमौली भी कहते हैं।
शास्त्र में लिखा है कि भगवान शिव के मस्तक पर जो चंद्रमा विराजमान है उसे कहते हैं चंद्रमौली। अब प्रश्न उठता है कि पुराणों में मौली बांधना कब से शुरू हुआ? जब भी कोई ब्राह्मण आपको मौली बांधता वो कहता ये न बद्दो बलि राजा दान वेद्र, इस तरह से वो इस मंत्र का उच्चारण करता, यानी कि लक्ष्मी और राजा बलि के समय से ये मौली बांधने की प्रथा परंपरा शुरू हुई। और कलाई पर बांधने का कारण, इसका वैज्ञानिक कारण भी है, नसों को दुरुस्त रखता है। जी हाँ, कलाई पर बांधने से रक्त, जो हमारे रक्त का संचार है बड़े अच्छे से, बड़े नियम से, हम यूं कह सकते हैं हम एक गेट बना देते हैं, जितना ब्लड है वो कंट्रोल्ड होकर वेन्स में आगे सफर करता है। दूसरा, रक्तचाप, हृदय रोग, मधुमेह और लकवा जैसे गंभीर रोगों पर मौली बहुत असर करती है। वैज्ञानिक कारण बताए, कहते हैं बहुत सारी जो खून पहुंचाने वाली नसें हैं वो हमारे यहाँ से निकलती हैं और इनके प्रवाह को नियंत्रण करने के लिए मौली बहुत काम आती है। और आपने देखा होगा बहुत सारे लोग गले में, हाथों में लाल काले धागे बांध लेते हैं। क्यों? इसके पीछे कारण क्या है? इसका वैज्ञानिक कारण है, हमारा शरीर पंच तत्वों से बना है, वायु, पृथ्वी, अग्नि, जल, आकाश, और इनसे मिलने वाली ऊर्जा, प्रत्येक जगह से ऊर्जा प्राप्त होती है। ये ऊर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है। और जब कभी किसी इंसान की बुरी नजर लग जाती है तो ये ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती, इसलिए गले में काला धागा या हाथ में धागा काला बांधा जाता है। ये तो मैंने कारण बताया। अब आपको मैं इसका आध्यात्मिक कारण भी बताता हूं। लोग कहते हैं जी नज़र क्या होती है? बहुत सारे एक्टिव्स बने हुए हैं जो धर्म को काटने, जिनका काम ही है, उनको पैसा इसी बात का मिलता है कि हमारे धर्म की प्रथाओं को कुरीतियों में दिखाकर और उसकी आलोचना करना।
और पता नहीं हम लोग उनको कैसे इजाज़त दे देते अपने धर्म पर बोलने की। हम किसी के धर्म पर दखल नहीं दे रहे, मगर कोई हमारे धर्म पर भी दखल ना दे। अब इसका कारण समझो, वैज्ञानिक कारण बताता हूं। प्रत्येक शरीर की एक अपनी ओरा होती है। ओरा अंडाकार एक चक्र होता है जो हमारे शरीर के चारों तरफ रहता है और जिसकी तह होती है, उसकी मोटाई भी होती है। अब मत मानना मेरी बात। कई बार देखा है कोई आदमी हमारे पास से निकलता है, उसके शरीर में एक विशेष प्रकार की गंध निकल रही होती है, वो उसका असर है। जैसे गाय हमारे पास से निकलती है, उसके शरीर की गंध, और एक सांड हमारे पास से निकलता है, उसके शरीर की दुर्गंध, दोनों में कितना भेद है। सांड की ओरा क्या है और गाय की ओरा क्या है। बकरी पास से निकले उसकी ओरा क्या है। इसी तरह बहुत सारे प्राणियों के साथ साथ मनुष्य की भी अपनी एक ओरा होती है। इसको विज्ञान साबित कर चुका है। अब तो बहुत सारी विधियां हैं, बहुत सारे यंत्र हैं जो हम उस ओरा को देख सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं यार इसका बड़ा मजबूत है, इसको खांसी नजला जुकाम नहीं होता। वो सुबह उठता होगा, बाहर घूमता होगा, मंदिरों की परिक्रमा करता होगा, पीपल की परिक्रमा करता होगा। तो जो पीपल की परिक्रमा का मतलब है, जो पीपल की ओरा है, जब हम उसमें परिक्रमा करते हैं वो ओरा हमारी ओरा में मिश्रित हो जाती। भगवान की मूर्ति की परिक्रमा करना, उनकी ओरा हमारी ओरा में मिश्रित हो जाती, तब हमारी ओरा बहुत स्ट्रांग बन जाती। और बाहर की जो नेगेटिव ओराज हैं वो उसको क्रॉस नहीं कर सकती। कहते हैं कुछ लोगों की नज़र बड़ी पत्थर तोड़ होती है, तभी कहते हैं खाना खाओ छुपाकर, और बच्चे को दुलार भी करो छुपाकर, पैसे को गिनो छुपाकर। कई बार हमने देखा है कि बच्चे ने दूध पिया और किसी स्त्री ने आके देखा और कहा अच्छा ये इतना दूध पी लेता है। नतीजा क्या होता है? वो बच्चा दूध पीना बंद कर देता है। इसका मतलब उसकी ओरा ने, उसकी नज़र की जो है, उसने हमारी ओरा को तोड़ दिया।
और अगर हम सात्विक हैं, उस ओरा को तोड़ना बहुत मुश्किल है। फिर उसकी रिपेयर करने की विधियां हैं। तीन मिर्चें ले लो, ऐसे वारो, मिर्चों की ओरा से वो ओरा रिपेयर हो जाती है। नमक की ओरा से वो ओरा रिपेयर होती है। उसके लिए कई प्रकार के पदार्थ हैं। तो जो लोग इस तरह से बुरी नज़र डालने वाले हैं, यानी कि जिनकी वो बेचारे क्या डालेंगे, उनके पास इतनी ज़बरदस्त दृष्टि होती है कि उन्होंने देखा, जिसे कहते हैं काली दृष्टि, वो ओरा हमारी ओरा को क्रैक कर देती है। काला धागा डालने से हमारी ओरा, उसका, उसका ना ध्यान डाइवर्ट हो जाता है। कैसे? जैसे आपने मोटा काला धागा गले में डाला और कोई आदमी आया, उसका ध्यान क्या होगा, आपके गले के धागे की तरफ चले जाएगा। और काला धागा वो ओरा को, उसकी जो रेज है, जो उसकी उष्मा है, उसको ख़त्म कर देता है। इसलिए काला धागा डाल देते, इसलिए हाथ में काले धागे बांधते। तो विज्ञान क्या कहता है, काला धागा या हाथ या गले में बांधने से नज़र लगाने वाले इंसान की दृष्टि को भंग कर देता है और हमारे ऊपर असर नहीं होता। जो लोग गले या हाथ में काला धागा पहनते हैं उनके अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव है। वैज्ञानिक तौर पर देखा गया काला रंग उ-, ऊष्मा का अवशोषक है, उसको ख़त्म करता और जिसका असर हमारे शरीर पर नहीं होने देता और एक सुरक्षा चक्र हमारे को मिलना शुरू हो जाता है। देखिए, एक छोटा सा काला धागा डालने से अगर हमें इतनी बड़ी सुरक्षा मिल सकती है तो क्यों ना डालें हम। फिर कहता है बुरी नज़र डा-, लगाने से, वही मैंने बताया ना जी, उसको, उसका ध्यान भंग करना। काला टीका लगा दिया, काला धागा लगा दिया, कहते हैं काला धागा ले लो, उसको नौ गांठे लगाओ, हनुमान जी के पांव पर रख के वहां का सिंदूर लगा लो, घर की चौखट पे, घर की तिजोरी पर जहां पैसा रखते हैं वहां वो बांध दो, या बहुत ज़्यादा कोई बीमार है उसके गले में बांध दो। आप देखिए कितना जल्दी असर होना शुरू हो जाएगा। अब बहुत बड़ी बीमारी है किसी को, उसका इलाज ऑपरेशन है या बहुत कठिन में, कठिनता में आ गया है, उसके लिए तो इलाज ज़रूरी है। हाँ, प्राथमिक रूप से उन नेगेटिव पावर्स को अपने तक रोकने के लिए काला धागा या गले में या हाथ में पहनना, उसका मतलब ये होता है। दूसरी बात आप और समझे, मुझसे पूछा गया कि उपनयन क्या है।
उपनयन का अर्थ है जनेऊ डालना। तो कई लोगों ने कहा कि जी मुफ्त में धागा गले में बांध लेते हो, और कसूर नहीं है उन लोगों का। थोड़ा सा क्या होता है कि हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, दो पैसे कमा लेते हैं और हम खून का रेट पूछने लगते हैं, अपनी सभ्यता और संस्कृति को भूल जाते हैं। जितने संस्कार क्या दिए हैं हमने। मैंने एक उदाहरण देता हूं छोटा सा। मेरा ज़्यादातर समय घूमने में बीतता है। मैं हरिद्वार के अंदर एक बहुत बड़े मेरे मित्र हैं, वहाँ के एक तरह से बहुत प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं, मैं उनके होटल में ठहरा हुआ था। शाम के समय आप कभी भी देखना, जब लोग अपने शहर से बाहर घूमने के लिए जाते हैं, सबसे पहले वो निक्कर डाल लेते हैं, टी शर्ट डाल लेते हैं, ठीक है, फ्लेक्सिबल होता है, और छोटे-छोटे ढाबों पर बैठकर और कुछ महिलाएं अंग्रेजी में ऑर्डर करने लग पड़ती, अंग्रेजी उनको आती नहीं होती। इसका क्या रेट है? 45, नहीं नहीं थोड़ा कम करो, और बड़ी अजीब सी आवाज़ में बोलते हैं, अरे वो चौथी फेल आदमी है जो छोटे से सड़क के ढाबे पर नौकर है, क्या दिखाना चाह रहे हो? जो सचमुच के विद्वान हैं वो शुद्ध हिंदी में और शुद्ध भाषा में बात करते हैं। भाषा का मतलब दूसरे को अपनी बात ढंग से समझाना। तो उसी होटल में ऐसे एक महिला आई हुई थी, उनके साथ उनका एक छोटा सा बच्चा था और वो शैतानी कर रहा था। तो वो मैं सामने बैठा था गैलरी में, मुझे देख के उन्होंने बच्चे को डांटना शुरू किया, नहीं बेटे, नो नो, ऐसे नहीं करते। उसको बहुत कि मैं बड़ी मॉड फैमिली से हम लोग और सभ्यता संस्कार। तो उस लड़के ने अपना संस्कार दिखाया और दो तीन अच्छी चुनिंदा चुनिंदा गालियां उसको दे दी। मारे शर्म के वो झुक गई। मैंने कहा शर्म मत कीजिए, आप इसको संस्कार दीजिए। ठीक उसी तरह ये संस्कार का एक हिस्सा है उपनयन, जिसे हम जनेऊ कहते हैं। शास्त्र क्या कहता है? उपनयन का अर्थ है पास या सन्निकट जाना। किसके पास जाना? ब्रह्म, ईश्वर और ज्ञान के पास जाना। सनातन धर्म में 16 संस्कारों में एक संस्कार है उपनयन संस्कार, जिसे यज्ञोपवीत संस्कार भी कहते हैं।
इसमें मुंडन और पवित्र जल में स्नान भी बड़े अहम होते हैं। आओ जाने जनेऊ के धार्मिक और वैज्ञानिक महत्व के साथ साथ क्या होता है और इसका लाभ क्या क्या है। सनातन धर्म के अंदर जनेऊ पहनना, उसके नियमों का पालन करना, हर हिंदू जनेऊ पहन सकता बशर्ते कि वो उसके नियमों का पालन करे। जनेऊ धारण करने के बाद ही द्विज बालक को यज्ञ तथा स्वाध्याय करने का अधिकार प्राप्त होता है। द्विज का अर्थ है दूसरा जन्म। ब्रह्मचारी और विवाहित वह लड़की जिसे आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन करना हो, वह जनेऊ धारण कर सकती है। ब्रह्मचारी तीन और विवाहित छह धागों में जनेऊ को पहनता है। ब्रह्मचारी तीन धागे और गृहस्थ छह धागे का। तीन जो ब्रह्मचारी है वो उसके लिए, और जो गृहस्थ है तीन अपने लिए और तीन पत्नी के लिए। संस्कृत में कहा जाता है यज्ञोपवीत तीन धागों वाला ये जो बंधन है बड़ा पवित्र बंधन है। इसे गले में डालकर बाएं कंधे से ऐसे रखा जाता है। इसके तीन सूत्र हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। देवऋण, पितृऋण और ऋषि ऋण। हमें ये याद रहे कि हमें देव ऋण उतारना है, तीन धागे हैं, देव ऋण उतारना है, पितृ ऋण उतारना है और ऋषि ऋण उतारना है। फिर तीन तत्व हैं, रज, सत्व और तामसिक। और तीन सूत्र गायत्री मंत्र के तीन चरणों के प्रतीक हैं और ये तीन आश्रमों की ओर संकेत करता है, ये तीन धागे वाला जनेऊ। वैसे इसके अंदर एक एक धागे के अंदर भी तीन तीन धागे होते हैं। तीन तिया नौ, दो नासिका, एक मुख, दो आंख, दो कान, मल और मूत्र के द्वारा नौ स्थान माने गए हैं। इसका मतलब है भाई मुख से अच्छा बोलो, अच्छा खाओ, आंखों से अच्छा देखो, कानों से अच्छा सुनो। और जनेऊ में पांच गांठ लगाई जाती है, ब्रह्म, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। फिर ये पांचों यज्ञों, पांच ज्ञानेंद्रियों, पांच कर्मेंद्रियों की भी प्रतीक है। ये एक एक चीज बताई जाती है कि ये ये करना तुमने, इसका अर्थ ये है, ये ऋण है इतने, मुंह से अच्छा देखो, ये सब चीजें बताते हैं जो विधि और विधान के साथ जब उपनयन संस्कार होता है। लंबाई छियानवे उंगल की, क्योंकि जनेऊ धारण करने वाले को चौसठ कलाएं और बत्तीस विद्याओं को सीखना होता है। बत्तीस विद्या क्या है? चार वेद, चार उपवेद, छह अंग, छह दर्शन, तीन सूत्र ग्रंथ, नौ अरण्यक और चौसठ कलाएं, वास्तु निर्माण, व्यंजन कला, चित्रकारी, साहित्य कला, दस्तकारी, भाषा, यंत्र निर्माण, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, दस्तकारी, आभूषण निर्माण, कृषि ज्ञान आदि। तो चौसठ कलाएं और बत्तीस विद्याओं को सीखना, इसलिए छियानवे उंगल का जनेऊ बनाया जाता है। कितनी गूढ़ और कैसे कैसे हमें पढ़ाकर उस संकल्प को हमारे गले में बांध दिया जाता है। जब जनेऊ धारण करते हैं ना, तो सबसे पहले बालक के हाथ में एक दंड देते हैं, कमर पे एक रस्सी बांधी जाती है, उसके बाद पहले उसका मुंडन कर दो, फिर दंड दे दो, और बगैर सिला वस्त्र पहनता है, गले में पीले रंग का दुपट्टा देते हैं। मुंडन के बाद शिखा रखी जाती है, पैर में कड़ाऊ डाली जाती है। खड़ाऊ का क्या अर्थ? देखिए, एक तो खड़ाऊ बहुत सारी चीजों से हमारी रक्षा करती है और चलते समय जो पैर की स्थिति है वो कई प्रकार के रोग, कई प्रकार के दोष नहीं होने देती जो व्यक्ति खड़ाऊ को धारण करता है। और खड़ाऊ धारण करके जो ब्रह्मचर्य का पालन करता है उसके लिए बहुत लाभकारी वो एक यंत्र है। तो मेखला, कोपीन, दंड और जो कमर में बांधे जाने वाला है उसको मेखला, मेखला को मूंज या करधनी भी बोलते हैं। कपड़े की सिली हुई सूत की डोरी या चारपाई की दामन वो यहाँ बांधी जाती है और उसके बाद चार इंच चौड़ी और डेढ़ फुट लंबी ऐसे निकालकर और पीछे से निकाल ली जाती है। ये एक तरह से लंगोटी है, उस समय सिला हुआ वस्त्र नहीं डाला जाता। और ब्रह्मदंड लाठी अपने हाथ में दी जाती है। यज्ञोपवीत पीले रंग का धारण कराया जाता है। बगैर सिले वस्त्र पहनकर हाथ में एक दंड लेकर कोपीन और पीला दुपट्टा पहनकर विधि विधान से जनेऊ धारण किया जाता है। जनेऊ धारण करने के लिए एक यज्ञ होता है, पूर्ण परिवार के साथ भाग लेता है और यज्ञ द्वारा संस्कार किए गए जनेऊ को विशेष विधि से ग्रंथित करके बनाया जाता है।
इसे गुरु दीक्षा के बाद ही धारण किया जाता है। अपवित्र होने पर बदल दो। कहते हैं गायत्री मंत्र से शुरू होता ये संस्कार, और गायत्री मंत्र तीन तारे जो हैं इसका इसके साथ संबंध है। देखिए ये भाग्य की बात है। हम काफ़ी बड़े हो गए थे और ऋषिकेश में एक जगह है परमार्थ निकेतन, वहाँ से निकल रहे थे, तब वहाँ पर एक आवाज़ मारी, इधर आओ भाई, जल्दी आओ जल्दी आओ। तो वो दो चार पाँच दस लोगों को, बीस पच्चीस को इकट्ठा किया हुआ था। फटाफट वही बाल मुँह साफ करवाए, शिखा रखवाई और वो चारपाई के दो मंदे हमने बांधी, कपड़ा यूँ लगाया, कपड़े उतार दिए। तो जो हमारे एक अच्छे व्यक्ति थे, उन्होंने कहा ये बहुत बड़े संत हैं, जो कहते हैं जैसा कहते हैं करो, क्योंकि ये साल में इतने लोगों का उपनयन कराते हैं। उसके बाद हमें तीन दिन रखा गया ब्रह्मचारी रूप में, और नित्य कर्म पद्धतियाँ बताई गई, त्रिकाल संध्या बताई गई, हवन कराए गए, कई विधियों का पूर्ण पूर्ण ज्ञान दिया गया और बिल्कुल सादा और सात्विक भोजन कराया गया। और जब पूरा हमारा जनेऊ संस्कार पूरा हो गया, तब उन्होंने गले में एक झोली डाल दी कि अब तुम तो संन्यासी हो और अभी जिन पंडित जी ने यहाँ किया है, ये बनारस से आए आप लोगों के लिए, अब इनको अगर दक्षिणा नहीं दोगे तो आप उऋण नहीं होगे। वो एक संत, ऐसे संत थे, दुर्लभ संत, साक्षात ईश्वर साक्षात्कारी संत, परम आदरणीय स्वामी राम सुखदास जी। पैसे को हाथ नहीं लगाते थे, चरण छुआते नहीं थे। बहुत लोगों का वो साल के साल उपनयन संस्कार कराते थे। और फिर बाजार में, ऋषिकेश के बाजार में हमने भिक्षाटन किया। बहुत जल्दी वो झोली भर गई और ला के उनको दे के हम उऋण हुए। और उन्होंने एक मंत्र दिया, महाराज जी ने नहीं, बाबा ने, जिसने हमारा संस्कार किया था, विद्वान ने। और उसके बाद ये हुआ उपनयन संस्कार। उपनयन संस्कार का नियम बताया गया। चलिए मैं आपको बताता हूँ। मलमूत्र विसर्जन के दौरान दाहिने कान पर चढ़ा लो और स्वच्छ करके उतारो। जनेऊ कमर से ऊंचा हो ताकि अपवित्र ना हो। जनेऊ का कोई तार टूट जाए या छः माह से अधिक समय में खराब हो जाए तो बदल दो। खंडित प्रतिमा शरीर पर नहीं रखते। कच्चे धागे और गंदे होने लगे तब बदल दो। घर घर में जन्म मरण के सूतक के बाद इसे बदलने की परंपरा है।
जिनके गोद में छोटे बच्चे नहीं हैं वे महिलाएं भी जनेऊ संभाल सकती हैं, पर उन्हें हर मासिक शौच के बाद उसे बदलना होगा। जनेऊ शरीर से बाहर नहीं निकाला जाता और उसे कंठ में पहने रहकर ही घुमा लिया जाता है। भूल हो जाए प्रायश्चित किया जाता है और प्रायश्चित के लिए एक माला गायत्री मंत्र या जो भी गुरु मंत्र उसको जपा जाता है। अब आते हैं इसका वैज्ञानिक कारण। बार बार बुरे स्वप्न नहीं आएंगे। हृदय के पास से ये गुजरता है तो उस समय रक्त संचार को सुचारू रूप से ये बना के रखता है। सफाई नियम उसको पता लग जाते हैं। दांत, मुंह, पेट, कृमि जीवाणुओं से वो दूर हो जाता है। दाएं कान पर चढ़ाने से मतलब होता है जिसके मस्तक की सोई हुई कोई तुंद्रा हो और जब नस दबाते हैं वो काम करना शुरू हो जाती है और उसकी बुद्धि और विवेक जागता है। दाएं कान की नस अंडकोश और गुप्त इंद्रियों से जुड़ी है, इसलिए शुक्राणुओं की रक्षा करती है। कान में लपेटने से सूर्य नाड़ी जागरण होती है, यश बढ़ता है। और कान पर जरूर लपेटने से पेट संबंधी रोग, ब्लड प्रेशर हटता है। काम क्रोध पे कब्ज हो, मतलब कंट्रोल होता है। कब्ज, एसिडिटी, मूत्र रोग, मूत्रेंद्रिय रोग, इससे बहुत बड़ा बचाव होता है। यानी कि कई प्रकार के वैज्ञानिक कारण है। और दूसरी और प्रमुख बात यह है कि मनुष्य को नियम और बंधन बताता है, उनका पालन करने के लिए एक रास्ता बार बार याद कराता है। मूल कारण जनेऊ का ये है। देखिए, हमारे षोडश संस्कारों में से उपनयन का मैंने आज चर्चा की, कलावा की चर्चा की, और फिर अगले किसी प्रोग्राम में आपके प्रश्नों का उत्तर या कोई एक नया विषय लेकर मैं आऊंगा। तब तक राम राम।